स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग अपने Target Gurukul के चैनल पे कुछ नया लेकर के आए हैं रिलेटेड विद एमसीक्यू। जैसे कि आपको पहले से ही मालूम है कि हमारे एमसीक्यू ऑन गोइंग है फॉर सेमेस्टर 2 एंड सेमेस्टर 4 के। तो आप लोग इस बार जो एमसीक्यू है जिससे आप जुड़ने वाले हो वो बिजनेस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, जिससे आप देख सकते हो कि लाइक आपकी प्रिपरेशन अभी कहाँ पे पहुंची है। एमसीक्यू रिक्वायर्ड डीप स्टडी, तो एमसीक्यू हमेशा ये देखता है कि आपकी प्रिपरेशन कहाँ पे पहुंची है। प्रैक्टिस हमेशा करते रहना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फिलहाल के लिए अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं आपको बता दूं, मेरा नाम मुस्कान है एंड मेरे पास में ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन 5 ईयर का एक्सपीरियंस है फॉर टीचिंग। एंड जो है Target Gurukul पे मैं एजुकेटर हूँ और मैंने ऑड सेमेस्टर को भी डन किया है आप लोगों के साथ में। तो now it's time to even semester, it's time to solve MCQ. तो इस एमसीक्यू की सीरीज को लेकर के आए हैं। फिलहाल के लिए अगर आपको हमारे साथ में हमारे ऑनलाइन लर्निंग बैच से जुड़ना है तो आप इससे जुड़ सकते हैं और मेंटरशिप ले सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं आपको बता दूं, हमारे यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर के लिए बैचेस ऑन गोइंग है जो कि एग्जाम ओरिएंटेड बैच होंगे। एंड then आप क्या करिएगा, एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा Target Gurukul की, वहां पे आपको डेमो लेक्चर्स एंड नोट्स मिल जाएंगे, वहां से ग्रैब कीजिए। एंड फिर उसके बाद में अगर आपको कोर्स पसंद आता है तो आप इसमें एनरोल कीजिए। And and one more thing one more thing अगर आपको कोई क्वेरी आती है तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कीजिए और हमारा WhatsApp Group जो बन गया है उस पे हमसे जुड़िए और उस चैनल को ज्वाइन करिए। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस WhatsApp Group को ज्वाइन करिए जिससे आपका प्रिपरेशन बूस्ट हो सके। और इसी तरीके से आप हमसे जुड़ सकते हैं। आफ्टर ऑल हम यूट्यूब पे भी बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो मैं यही चाहती हूँ कि जब भी आप लोग यूट्यूब पे चीज़ों को देखो तो कम से कम आप एटलीस्ट बताओ कमेंट सेक्शन में कि आपने व्यू करा उस उस लेक्चर को, क्योंकि इनकेस अगर आप व्यू करते हो ना तो ये मेरे कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है। जब भी मैं देखती हूँ कि ओके ठीक है मेरे स्टूडेंट्स ने व्यू करा है, ठीक है। तो बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं बिजनेस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। हम लोग जो है ना एकदम बिल्कुल इनिशियल लेवल पे स्टार्ट करेंगे। आपको थोड़े बहुत और भी मिल जाएंगे कॉन्सेप्ट, आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएंगे, आप प्रीवियस वाले लेक्चर्स को चेक करना। और इसके अलावा हमारी एप्लीकेशंस पे भी ये लेक्चर्स मौजूद हैं, तो आप वहां से विजिट कर सकते हो, हमसे यूट्यूब से भी जुड़ के देख सकते हो। तो जैसे कि मैं बता रही थी कि आपको क्या बिजनेस रेगुलेटरी framework, ठीक है, ये आपको पढ़ना है और इसके एमसीक्यू सीरीज में लेकर के आई हूँ। एक एक करके सारे क्वेश्चन पढ़ते हैं। मैं एमसीक्यू कराने के साथ में आपको कॉन्सेप्ट भी बताती जाऊंगी और ये भी बता दूंगी कि वो ऑप्शन जो रॉन्ग है वो क्यों रॉन्ग है, इसलिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अ कॉन्ट्रैक्ट मीन्स एन एग्रीमेंट, ठीक है। अभी कॉन्ट्रैक्ट का मीनिंग क्या है, अब देखो मैंने आपको बताया था, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छे से मालूम है कि मैम ने बताया था कि contract equals to agreement, agreement मतलब एग्रीमेंट के सारे features plus enforceable by law अगर होगा, मतलब जो आप इन्फोर्स करा सकते हैं वो होगा, ठीक है। तो uh, इसका आंसर क्या हो जाएगा? A contract means an agreement which is enforceable by law, ठीक है। एक अनुबंध का अर्थ है एक समझौता। तो यहाँ पे क्या है कि वो जो कानून द्वारा लागू कराने योग्य है वो, ठीक है, प्रवर्तनीय कराया जा सकता है, नहीं कराया जा सकता। आप ध्यान दो इसे, इनफोर्सिएबल का मीनिंग मैं क्या बताती हूँ, आप इसको प्रवर्तनीय करा सकते हो या नहीं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन भी देख लेते हैं। Which is not enforceable by law, तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्यों बनेगा, वो फिर एग्रीमेंट नहीं रह जाएगा। एग्रीमेंट के भी नेचर्स होते हैं, फीचर्स होते हैं, ठीक है, एग्रीमेंट के भी नेचर होते हैं एंड फीचर्स होते हैं, तो वो क्यों बनेगा, राइट। तो which is create social obligation, तो अगर सोशल ऑब्लिगेशन की बात करी जा रही है तो ये सोशल एग्रीमेंट हो जाएगा, फिर वो बिजनेस रिलेटेड या बिजनेस नेचर का एग्रीमेंट नहीं कहलाएगा, ठीक है। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रही हूँ, राइट। नेक्स्ट है विच इज राइटिंग। अरे यार, अगर मान लो कॉन्ट्रैक्ट है, इनफोर्सिएबल बाय लॉ है, तो हमेशा लॉ में जो चीजें होती हैं वो क्या होती हैं, इन राइटिंग होती है, मतलब ऑडियो एंड जो, हाँ, लाइक जैसे ऑडियो हो गई तो वो आपका अगर ऑडियो है तो वो वहां पे खारिज हो जाती है, ठीक है, तो वो इन राइटिंग ही होती है। सम स्पेशल केस में जो ऑडियो होती है वो एक्सेप्टेबल होती है, बट मोस्ट ऑफ केसेस में जो इन राइटिंग ही एक्सेप्टेबल होती है। तो इनफोर्सिएबल बाय लॉ। अब मान लो ये ऑप्शन डी राइट हो भी जाता, लेकिन क्यों नहीं राइट हो पाया? इसलिए नहीं राइट हो पाया कि अगर आपके और मेरे बीच में कोई एग्रीमेंट होता है और मैंने उसको इन राइटिंग ले लिया है, ठीक है, तो और वो बिजनेस नेचर का नहीं है, बट फिर भी मैंने उसे इन राइटिंग ले लिया, तो क्या मैं उस एग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट कह पाऊंगी?
The answer is no, because हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, ओनली कॉमर्शियल नेचर के जितने भी कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उनकी बात कर रहे हैं, और वो हमेशा बिजनेस नेचर के होते हैं और इन्फोर्स कराए जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहूंगी। मान लो कि मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त है और उसने मुझसे बोला कि चल मुस्कान आजा करते हैं मैगी पार्टी। अब वो मैगी पार्टी के लिए उसने मुझे बुलाया ट्वेंटी फोर ऑफ अप्रैल को, अभी नहीं आई है, आने वाली है। ट्वेंटी फोर अप्रैल को उसने मुझे मैगी खाने के लिए बुलाया। इन केस अगर वो मुझे फोन करके बोले कि मुस्कान हम मैगी नहीं बना सकते, हमारे यहाँ पे मैगी खत्म हो गई है, तो क्या मैं उसके ऊपर केस कर सकती हूँ? मैं उसके ऊपर केस कर सकती हूँ? द आंसर इज नो, मैं उसके ऊपर केस नहीं कर सकती, बिकॉज ये जो है ना, ये हमारे और उसके जो कॉ-, अ, जो एग्रीमेंट हुआ है वो सोशल नेचर का था, जिसमें कि सोशल नेचर में वो मेरी दोस्त है और मैं उसको इन्फोर्स नहीं करा सकती, मैं उसके ऊपर कानूनी तौर पे जो है मुकदमा नहीं कर सकती। इसलिए अगर इन राइटिंग में भी उसने मुझे भेजा, मान लो जैसे व्हाट्सएप पे भेजा आज चल मैगी खाते हैं, और उसने बाद में मना कर दिया, तो भी मैं उसको, अ, ले करके कोर्ट में नहीं जाऊंगी कि, अ, इसने मुझे कहा था मैगी के लिए और इसने अभी बाद में बोली कि मैगी खत्म हो गई है, <laughs> ठीक है। तो इस वजह से ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। An agreement is created by word spoken और word written is called, right? तो अभी मान लो इसमें बोल रहे हैं कि एग्रीमेंट है जो कि वर्ड स्पोकन बोल करके और रिटन इज कॉल्ड। अब उसको क्या हम बोलते हैं, जहां पे हम किसी भी एग्रीमेंट को बोल करके, मतलब वर्ड के फॉर्म में, वर्ड के फॉर्म में और रिटन फॉर्म में देखते हैं तो हम उसको एक्सप्रेस बोलते हैं, ठीक है, एक्सप्रेस बोलते हैं। बोले गए लिखे गए शब्दों द्वारा जहां पे यूज ऑफ वर्ड हो गए ना, तो उस समझौते को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं व्यक्त, एक्सप्रेस, एक्सप्रेस एग्रीमेंट, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन क्यों नहीं राइट होंगे इसके बारे में बात कर लेते हैं। एग्जीक्यूटेड एग्रीमेंट वो एग्रीमेंट होते हैं जो कि पहले से ही उसका परफॉर्मेंस खत्म कर दिया गया है, एग्जीक्यूट कर दिया गया है, उसका परफॉर्मेंस अब नहीं करना है। इम्प्लाइड एग्रीमेंट वो एग्रीमेंट होते हैं जिसमें कि ना तो वर्ड का इस्तेमाल हुआ है ना रिटन फॉर्म में इस्तेमाल हुआ है, वो इन बाय जेस्चर आप शोइंग कर रहे हो। एंड वॉइडेबल एग्रीमेंट वो एग्रीमेंट होते हैं जो कि एक के हिसाब से चीजें वैलिड है और दूसरे के हिसाब से चीजें वैलिड नहीं है, इसलिए हम इसको वॉइडेबल एग्रीमेंट कहते हैं, ठीक है।
Next question, an agreement, an offer comes to end by, ठीक है, अब देखो ऑफर आया और ऑफर एंडिंग बोल रहा है, ठीक है, एंड कब हो गया, ठीक है, ए, कोई भी ऑफर खत्म कब हो जाता है, तो सिंपली ऑफर को रिजेक्ट कर दो। मान लो जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, कोई पर्सन एक्स है एंड उसने वाई को प्रपोज करा फॉर मैरिज, ठीक है, या फिर से फॉर गर्लफ्रेंड, ठीक है, तो उसने यहाँ पे इसको प्रपोज करा। अब अगर वाई जो है इस चीज के लिए डिनाई कर देती है तो एक्स को क्या, एक्स का क्या ऑफर रिजेक्ट हो जाएगा, ऑफर जो है उसका रिवोक हो जाएगा और अब ऑफर खत्म हो जाएगा। तो सिंपली रिवोकेशन राइट आंसर हो जाएगा। मान लो जैसे कि ऑफर अगर एक्सेप्ट हो गया तब तो ऑफर आगे तक बढ़ेगा, फिर तो शादी की तैयारियां होंगी सीधे। अगर ऑफर में कम्युनिकेशन हो गया तो भी आगे चीजें बातें बढ़ेंगी, फिर बातें हो जाएँगी, फिर उसके बाद में एक्सेप्टेंस हो जाएगा। रिवोकेशन ही एक ऐसा जरिया है जिससे ऑफर को खत्म किया जा सकता है। आप मना कर दो, सिंपल, ठीक है। हिंदी में पढ़ते हैं, एक प्रस्ताव समाप्त हो जाता है, ठीक है, कब हो जाता है, जब आप उसको खारिज कर देते हो। Okay, all contract, next question, all contract. अब देखो ऑल कॉन्ट्रैक्ट राइटिंग में है अच्छी बात है, ओरल है अच्छी बात है, रजिस्टर्ड है और भी अच्छी बात है। तो एग्रीमेंट जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो ऑप्शन, ओके ठीक है, इसको थोड़ा चेंज करेंगे। जितने भी कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो राइटिंग फॉर्म में हो सकते हैं, ओरल फॉर्म में हो सकते हैं एंड रजिस्टर्ड भी हो सकते हैं। तो इसका जो आंसर आएगा वो ऑल ऑफ द अबव होगा, ठीक है, थोड़ा सा चेंजेस था। Next question, when when counter offer is given the original offer, ठीक है, when counter offer is given, right. तो काउंटर ऑफर का क्या मतलब है, मान लो जैसे मुझे एक जीन्स खरीदना है और उस जीन्स को खरीदने के लिए मैं स्टोर पे गई और मैंने उनसे बोला कि काउंटर ऑफर, लाइक जैसे कि उसने बोला ये मैडम जीन्स सौ रुपए की और मैंने बोला नहीं भैया तुम बहुत ज्यादा लगा रहे हो तो मुझे ये अस्सी की दे दो, तो वहाँ पे पहला वाला जो था वो खारिज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रति प्रस्ताव होता है वो क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा, मतलब वो खारिज हो गया, उसकी जगह पे दूसरा कोई कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है, कोई और काउंटर ऑफर जो है, ओरिजिनल ऑफर जो है छूट जाता है आपसे, फिर उसके बाद में कोई दूसरी कंडीशन आ जाती है तो हम उसको बोलते हैं, राइट।
ओके, तो यह चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। लाइक नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है an advertisement for sale, an advertisement for sale goods by auction. अब देखो ये जो है 1930 के according sale of goods act जो कि सोगा कहा जाता है उसके अकॉर्डिंग कॉन्सेप्ट हमसे पूछ रहा है। तो ध्यान दो, मैंने जब आपको ये कॉन्सेप्ट को पढ़ाया था तो वहां पे मैंने आपको क्या बताया था, an advertisement for sale goods by auction, ये क्या है आपका इनविटेशन टू ऑफर है, नीलामी द्वारा माल बेचा। अब सिंपल सी चीज है ना, एक चीज को समझो आप कि आपको नीलामी द्वारा जो है सामान को बेचना है। नीलामी करने के लिए आप लोगों को इनवाइट करते हो, लोग आते हैं बहुत बड़ी मात्रा में, फिर वो बोलियां लगाते हैं, इस वजह से ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है अ फॉरेनर, फॉरेनर के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो वो फॉरेनर, अब देखो मैंने एक चीज बताई थी, ये कॉन्सेप्ट आपको कहाँ पे मिलेगा, सेक्शन 11 में मिलेगा, competence to party, capacity to contract, ठीक है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 में एक कॉन्सेप्ट मिल जाएगा आपको, जिसमें तीन कॉन्सेप्ट बताए गए। पहला कॉन्सेप्ट ये था कि एज ऑफ मेजोरिटी, मेजोरिटी होना चाहिए, फिर वो लुनेटिक या ड्रंकर या स्टूपिड पर्सन नहीं होना चाहिए, मतलब कि क्या वो जो है चीजों को समझने के लिए होना चाहिए। एंड then फिर उसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, उस वो कोई भी डिस्क्वालीफाई बाय लॉ नहीं होना चाहिए। तो फॉरेनर क्या हमारा कॉन्ट्रैक्ट का कैपेसिटी को देख सकता है, नहीं देख सकता है, तो वो।